जारखंड विधान सवा चुनाप के पहले चरण का मतदान शुरू 13 सीटों पर हो रही वोटिंग गुम्ला में नकसलियों ने उड़ाया पुल बदपनेश में बीजेपी सांसदों के घर के बाहर कॉंग्रिस का सीटी बजावा अंदोलन केंदर सरकार से राहत राश्टी दिलवाने की मंग गी जोत्र अधित्य सिंध्या का बड़ा बयान बोले मैं कॉंग्रिस का सिपाही हूँ पार्टी छोड़ने से जुड़ी बातों को बताया अफ़भा जिलध्यक्षों के चुनाफ को लेकर बीजेपी ने किया बड़ा बतलाव आयू सीमा को 50 साल से बढ़ा कर किया पच्पद सीम कमलनाथ ने आदिवासियों के हित में लिया बड़ा फैसला आदिवासियों की जमीन गैरा आदिवासियों को बेचने पर लगाया प्रतिबर